अब हम हरित रसायन जो है ये कैसे प्रदूषण को कम करने का एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट एक पार्ट बना है आज के जीवन शैली में, इसके बारे में जानेंगे कि green chemistry as an alternative tool for reduce pollution. तो हम ये जानते हैं कि वातावरण का जो प्रदूषण होता है वो बहुत सारे अभिक्रियाओं, बहुत सारी प्रक्रियाओं से हो रहा है और इन सारी प्रक्रियाओं में हमने देखा कि घरेलू अपशिष्ट भी हैं, औद्योगिक संयंत्रों में होने वाली क्रियाएं भी हैं, कई प्राकृतिक घटनाएँ भी हैं। इन सभी के फलस्वरूप जो प्रदूषण है वो फैल रहा है। तो ये जो प्रदूषण है ये जब वातावरण में फैल रहा है तो बहुत सारे विषैले रसायन के कारण ये प्रदूषण हो रहा है। तो बहुत सारे केमिस्ट ने ये देखा कि बहुत सारे ऐसे भी उत्पाद बनाए जा सकते हैं जो हमारे डेली रूटीन में उपयोग में आए, आते हैं, क्योंकि आज की हमारी जो जीवन शैली है वो भी बहुत आधुनिक हो गई है, बहुत हम आराम प्रिय हो गए हैं, बहुत सारी वस्तुएँ हमें चाहिए अपने जीवन यापन करने के लिए। तो ग्रीन केमिस्ट्री जो है ये एक क्रांति लाती है जिससे कि प्रदूषण भी कम हो और हमें चीज़ें भी मिलती रहें। तो ऐसे वस्तुओं का निर्माण जिनके द्वारा प्रदूषण कम से कम हो। तो रसायनज्ञों ने ऐसा सोचा कि क्यों ना रासायनिक अभिक्रियाओं द्वारा हम ऐसे दैनिक उपयोग में लाने, लाए जाने वाले पदार्थों को उत्पादन करें जिसमें कोई विषैले रसायन भी ना हो और ना ही इससे वायुमंडल को किसी प्रकार का नुकसान पहुंचे। तो ऐसे पदार्थों का निर्माण करना ही एक तरह से हरित रसायन या ग्रीन केमिस्ट्री के अंतर्गत आता है। बहुत सारे ऐसे जो केमिकल होते हैं, इनका जो डाटाबेस है वो बनाया जा रहा है कि इन रसायनों को, ये जो विषैले रसायन होते हैं ये कम से कम प्रकृति में जाकर मिले। यानी हम ये कह सकते हैं कि ज़रूरी नहीं है कि बहुत सारे जो उपयोग में लाए जाने वाली वस्तुएं हैं उससे हमेशा ही विषैले गैस उत्पन्न हो या हमेशा ही उसमें से प्रदूषण हो। तो ग्रीन केमिस्ट्री एक बहुत बड़ा एक माध्यम है जो हमें प्रदूषण को कम करने में मदद कर रहा है। हरित रसायन में ये देखा गया कि कई ऐसे खोज किए जा रहे हैं जिसमें विषैले कार्बनिक पदार्थों का उपयोग न करके जल का उपयोग किया जाए, जैसे कि इसमें फिनाइल है इसकी जगह पर, या कार्बन टेट्राक्लोराइड या फिर मेथिल या बेंजीन, इनकी जगह पर जल को माध्यम के रूप में उपयोग में लाया जा सके। हरित रसायन पदार्थों के उत्पादन का वह प्रक्रम है जो पर्यावरण में न्यूनतम प्रदूषण या खराबी लाता है। इसमें हम देखते हैं कि जो हरित जो रसायन होती है उसमें सौर ऊर्जा, माइक्रोवेव की जो सूक्ष्म तरंगे हैं, ध्वनि तरंगे हैं, एंजाइम हैं, इनका प्रयोग किया जाता है। ये इको फ्रेंडली होती है, पर्यावरण मित्र की तरह होती हैं, जिससे बहुत ज़्यादा प्रदूषक गैसें जो है वो प्रकृति में नहीं मिल रही हैं।
प्रकाश रसायन या फोटोकेमिस्ट्री या सोनो रसायन या सोनोकेमिस्ट्री, इसकी नई शाखा है हरित रसायन के अंतर्गत। इसमें जो विषैले रसायन होते हैं, जिसमें विषैले कुछ विलायक हैं, इनका उपयोग धीरे-धीरे कम किया जा रहा है और इसकी क्रिया के समय को कम किया जा रहा है और उत्पाद को ज़्यादा ज़्यादा बनाया जा रहा है जो कि इको फ्रेंडली हो। फोटो रसायन का उपयोग बहुत पहले से हो रहा है, लेकिन सोनो रसायन में लगातार खोज जारी है। जो एंजाइम है इसका उपयोग पहले से बहुत अधिक लेवल पर किया जा रहा है। इससे संबंधित एक दवाई है एम्पिसिलिन या एमोक्सिलिन, ये सारी जो दवाइयाँ होती हैं जो एंजाइमेटिक रिएक्शन से लगातार बनाई जा रही हैं। अब हम ये जानेंगे कि ये जो ग्रीन केमिस्ट्री है इसके क्या-क्या अचीवमेंट्स हैं, क्या-क्या इसकी उपलब्धियाँ हैं। ये बहुत सारे ऐसे विधियों को जन्म दे रही है जो कि बहुत ही क्रिएटिव है, सृजनात्मक है, बहुत सारे नए-नए टेक्नोलॉजीज़ हैं जिसकी वजह से प्रदूषण कम हो रहा है। बहुत सारी ऐसी सहज विधियाँ उत्पन्न हो रही है जिसकी वजह से प्रदूषण कम हो रहा है। वैश्लेषिक जो उपकरण है ये सारे जो हैं इनका प्रयोग किया जा रहा है जिसकी वजह से भी प्रदूषण कम से कम हो रहा हो। यहाँ पर हम कुछ उपलब्धियों पर चर्चा करेंगे, जैसे ग्रीन केमिस्ट्री की सहायता से ही ये संभव हो सका है कि कच्चे माल से 99% तक आइब्यूप्रोफेन का निर्माण संभव हो सका है। कार्बन डाइऑक्साइड के स्थान पर वायु भरने वाले पदार्थ के रूप में पॉलीस्टाइरीन फोम में, थर्मोकोल में क्लोरोफ्लोरोकार्बन का उपयोग किया जाने लगा है। एक नई तकनीक है जिसे डाई एथेनॉल एमीन के रूप में जानते हैं। इसके उत्प्रेरकीय विहाइड्रोजनीकरण करने पर इको फ्रेंडली या पर्यावरण हितैषी जो पीड़कनाशी है इसका निर्माण संभव हुआ। इसके कारण वातावरण में फैलने वाले जो विषैले पदार्थ हैं वो कम फैलते हैं। इसमें हम देखते हैं विषैले पदार्थों में जैसे फॉर्मेल्डिहाइड है, साइनाइड है, इनसे हम वातावरण को बचा सकते हैं। तो ये डाई एथेनॉल एमीन का निर्माण जो है वो संभव हो सका हरित रसायन की मदद से। सामान्यतः समुद्र में उपयोग किए जाने वाले कुछ पदार्थ हैं जो कि दुर्गंध को दूर करते हैं, उसे सी नाइन पदार्थ के रूप में जाना गया। तो ये जो सी नाइन नामक पदार्थ है जो कि बहुत ही शीघ्र निम्नीकृत हो सकता है, हरित रसायन की मदद से इसको भी प्रतिस्थापित कर दिया गया है।
अब हम ये समझेंगे कि कैसे जो औषधि पौधे हैं उनको कैटेगराइज किया गया है। कुछ औषधि पौधे जो कि प्रदूषण को कम करते हैं और कुछ ऐसे औषधि पौधे हैं जो प्रदूषण से होने वाले दुष्प्रभाव या प्रदूषण से होने वाली बीमारियों को कम करने का या रोकने का कार्य करती हैं। तो हम जब देखते हैं वातावरण का प्रदूषण, इसमें हम मुख्य रूप से देखें वायु प्रदूषण, जल प्रदूषण और मृदा प्रदूषण। तो पृथ्वी के ये मुख्य मुख्य तीन घटक है जिसके लगातार जिसमें उसके जो मूल गुण हैं वो लगातार घटते जा रहे हैं और प्रदूषण होता जा रहा है। लेकिन हम देख रहे हैं कि लगातार हम विकास के पथ पर भी आगे जा रहे हैं और जाना आवश्यक भी है। तो क्यों ना हम कुछ ऐसे औषधि पौधों के बारे में भी समझें जो कि प्रदूषण को कम करते हैं, साथ ही प्रदूषण से होने वाली जो बीमारियां हैं उनको भी कम करने का कार्य कर रही हैं। तो इसे भी जानना बहुत आवश्यक है। तो इस तरह जो औषधि पौधे हैं इसे हम दो वर्गों में बांट सकते हैं। पहला वर्ग है कि प्रदूषण को दूर करने वाले औषधि पौधे या प्रदूषण को नियंत्रित करने वाले औषधि पौधे, और दूसरे ऐसे पौधे जो प्रदूषण से होने वाले दुष्परिणाम या प्रदूषण से उत्पन्न होने वाले रोगों को कम कर सकें। तो सबसे पहले हम जानेंगे कि प्रदूषण को नियंत्रित करने वाले पौधे। जहाँ पर हम देखते हैं कि वायु प्रदूषण बहुत ज़्यादा हो रहा है, यानी कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ती जा रही है, तो कार्बन डाइऑक्साइड का जो का जो मान है वो या जो सांद्रण है वो प्रकृति में शून्य दशमलव शून्य तीन प्रतिशत तक होना बहुत आवश्यक है। लेकिन लगातार हम देख रहे हैं कि वातावरण में कार्बन डाइऑक्साइड का जो मान है वो बढ़ता जा रहा है, चाहे वो शहरी क्षेत्र हो, ग्रामीण क्षेत्र हो, औद्योगिक परिक्षेत्र हो, ये सभी क्षेत्र में हमें कुछ ऐसे पौधों को लगाना आवश्यक है जो कि कार्बन डाइऑक्साइड को अवशोषित करे ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में, या जहाँ पर प्रकाश संश्लेषण की क्रिया जो है वो अधिक से अधिक हो और ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर पौधे लगाए जाए। तो कुछ ऐसे पौधे हैं जैसे कि पीपल, बरगद, नीम, इनका उपयोग किया जाए और ऑक्सीजोन जैसा कुछ क्षेत्र बनाया जाए जहां प्रकाश संश्लेषण की क्रिया अधिक हो और जिससे कार्बन डाइऑक्साइड का जो मान है वो संतुलित बना रहे। तो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया तो होती ही है पौधों में। ये देखा गया है जो तुलसी का पौधा होता है उसमें प्रकाश संश्लेषण की क्रिया से ऑक्सीजन तो बनती ही है, साथ ही बहुत कम मात्रा यानी पीपीएम में ओजोन भी बनता है। तो ये पौधा जो है ये बहुत ही अधिक उपयोगी होता है प्रदूषण को नियंत्रित करने में।
प्रायः हम ये भी देख रहे हैं जल प्रदूषण के केस में कि जितने भी जल के स्रोत हैं, जल भंडार हैं, वो लगातार प्रदूषित होते जा रहे हैं। तो जलीय पौधे या शैवाल ये भी प्राकृतिक रूप से जल का शुद्धिकरण करते हैं, लेकिन जो औद्योगिक अपशिष्ट होते हैं वो जैव अपघटित नहीं होते हैं। तो यहाँ पर एनारोबिक किस्म के जो पौधे होते हैं उनको उपयोग किया जाना चाहिए जो कि औद्योगिक अपशिष्टों का भी निपटारा कर सके। प्रायः हम देख रहे हैं कि मृदा का प्रदूषण बढ़ रहा है, जिससे मृदा की उर्वरा शक्ति घट रही है, मृदा का अपरदन हो रहा है। तो यहाँ पर कुछ कटीली झाड़ियाँ भी लगाई जाएं जो कि मृदा के अपरदन को रोकने में सहायक होती हैं। अब हम कुछ ऐसे पौधों के बारे में जानेंगे जो कि प्रदूषण से उत्पन्न होने वाले जो दुष्प्रभाव हैं उसको दूर करें या उसको कम करें। तो इसमें सबसे पहले हम देखेंगे कि कुछ ऐसे पौधे होते हैं कि जो प्रदूषण तो है, प्रदूषण के कारण बहुत सारी बीमारियां भी हैं। प्रायः हम देखते हैं कि वायु प्रदूषण के कारण फेफड़े संबंधी कई बीमारियां हो जा रही हैं, जैसे कि अस्थमा है, ब्रोंकाइटिस है, ये कुछ बीमारियां हैं। साथ ही चर्म रोग उत्पन्न होता है, जैसे त्वचा संबंधी कैंसर उत्पन्न हो रहा है या खुजली जैसी बीमारी उत्पन्न हो रही है, एलर्जी उत्पन्न हो रहा है। तो ये सब जो है वायु प्रदूषण के कारण है। जल प्रदूषण के कारण बहुत सारे पेट से संबंधित बीमारियां उत्पन्न होती हैं, जैसे टाइफाइड है, पीलिया है, पेचिश है या बहुत सारी अन्य बीमारियां जो जल से फैलती हैं, जल प्रदूषण के कारण होती हैं। खाज, खुजली, एलर्जी, कई तरह की बीमारियां होती हैं। तो ये तो हमने देखा कि कैसी कैसी बीमारियां किस किस प्रकार के प्रदूषण से होती हैं। अब हम पौधों के बारे में जानेंगे कि कुछ विशेष पौधों के बारे में कि जो बीमारियों को दूर करे या बीमारियों को कम करने या नियंत्रित करने का कार्य करती हैं। सबसे पहले हम देखेंगे नीम। नीम जो है वो मेलिएसी कुल का पौधा होता है और नीम बहुत ही इम्पोर्टेंट एक पौधा है जो कि बहुत सारी औषधीय गुणों को लिए हुए है, बहुत सारी बीमारियों को दूर करने में सहायक होता है। साथ ही ये वातावरण को शुद्ध रखता है और इसकी छाया जो है वो बहुत अधिक ठंडी होती है। इसकी जो पत्तियां होती है वो कीटाणुनाशी होती हैं। इससे बनने वाला जो तेल होता है वो घावों के लिए या घावों के उपचार में सहायक होता है। दूसरा हम देखेंगे कहवा। कहवा जो पौधा है इसका बॉटनिकल नेम अर्जुना टर्मिनेलिया होता है और ये अर्जुना टर्मिनेलिया जो है इसके छाल से रंजक प्राप्त होते हैं और ये जो रंजक है इसका उपयोग कुछ ऐसी दवाइयों में किया जाता है जिनसे दस्त दूर होता है। साथ ही जो मानसिक तनाव है उसको दूर करने के लिए बहुत सारी औषधि बनते हैं जिसमें अर्जुना टर्मिनेलिया का प्रयोग किया जाता है। इसके पत्तियों का उपयोग दर्द को दूर करने के लिए भी किया जाता है।
अगला एक पौधा है अमलतास, जिसे कैशिया फिस्टुला भी कहते हैं, या इसको हम प्रायः देखते हैं कि सड़कों के किनारे पर लगा होता है। इसमें ये शक्ति होती है कि ये ध्वनि प्रदूषण को कम करे, यानी ध्वनि को अवशोषित करने का कार्य करती हैं। तो इसलिए प्रायः रोड के किनारे जहाँ गाड़ियाँ बहुत दिखाई देती हैं तो वहाँ जहाँ हम देखते हैं कि पौधे लगाए जाते हैं तो अमलतास के पौधे जो है वो इस वजह से ही लगाए जाते हैं जो ध्वनि प्रदूषण को कम करे। वातावरण को स्वच्छ बनाने का भी कार्य करते हैं। इसकी जो फलियाँ होती हैं, उसके जो गुदे होते हैं, वो पेट साफ करने की औषधि के रूप में लाए जाते हैं और इसमें इससे भी रंग प्राप्त होता है, रंजक प्राप्त होता है, जो कि चमड़े की रंगाई में भी उपयोग में लाए जाते हैं। आंवला, आंवला जो है वो एम्बलिका ऑफिसिनेलिस नाम से जाना जाता है और चूँकि आंवला जो है ये बहुत ही महत्वपूर्ण एक औषधि है जिसका हम डेली रूटीन में उपयोग करें तो हम हमेशा स्वस्थ रह सकते हैं। इसका प्रयोग त्रिफला चूर्ण के रूप में भी होता है। त्रिफला चूर्ण में आंवला बहुत ही एक इम्पॉर्टेंट कंपोनेंट होता है जो पेट संबंधी बहुत सारे विकार को दूर करने में सहायक होता है। आंवले का जो बीज है उसका जो पाउडर होता है वो बाल धोने के लिए, बालों को मजबूत बनाने के लिए भी किया जाता है। तुलसी, जिसका बॉटनिकल नेम है ऑसिमम सैंक्टम, तो ये जो ऑसिमम सैंक्टम है प्रायः हम देखते हैं कि घरों में, मंदिरों में ये लगाया जाता है जो वातावरण को शुद्ध करने का कार्य करता है। और ये जो तुलसी है, ये तुलसी की जो पत्तियां होती हैं ये खांसी के उपचार में, बुखार को कम करने में उपयोग में लाए जाते हैं। ये बहुत अच्छे एंटीसेप्टिक के रूप में भी उपयोग में लाए जाते हैं। इनमें एंटीसेप्टिक का भी गुण होता है। अगला है महुआ, या जिसे मधुका इंडिका भी कहते हैं। महुआ के जो बीज है, उसके फल हैं, फूल है, उसकी पत्तियां हैं, ये सभी औषधि के रूप में उपयोग में लाए जाते हैं। चर्म रोग जो होते हैं, त्वचा संबंधी जो बीमारियां होती हैं, उनको दूर करने के लिए महुआ का प्रयोग किया जाता है। या महुआ में तो सभी चीज़ इम्पॉर्टेंट है, उसका बीज, उसके जो फल है, उसके गुदा है, उसकी पत्तियां हैं, फूल हैं, ये सारा ही इसका औषधि गुण लिए हुए होता है। अगला हम देखेंगे रतनजोत, जिसे जेट्रोफा सर्कस भी कहा जाता है। इसके बीज से प्राप्त जो तेल है इसके द्वारा बायोडीजल का उत्पादन किया जा रहा है और इसकी पत्तियों से प्राप्त जो दूधिया रस होता है वो बहुत सारे घाव के उपचार में, बहुत सारे वुंड्स के उपचार में इसको लाया जा रहा है।
अगला है रिसिनस कम्युनिस, जिसे हम अरंडी भी कहते हैं। इससे बनने वाले तेल के द्वारा साबुन, मोमबत्ती या अन्य ऐसी औषधियाँ भी बनाई जा रही हैं। और इसके जो तेल होते हैं, अरंडी का जो तेल होता है, वो दर्दनाशी के रूप में या अन्य बहुत सारे बीमारियों में उपयोग में लाया जाता है। हर्रा, जिसे टर्मिनेलिया चेबुला भी कहते हैं, हर्रा जो होता है इसके अंदर 30 से 32 प्रकार के टेनिन होते हैं और इस टेनिन का प्रयोग जो है वो चमड़े की रंगाई में किया जाता है। इस हर्रा को त्रिफला चूर्ण में भी उपयोग में लाया जाता है, जो कि पेट संबंधी बीमारियों को दूर करने के लिए प्रयोग किया जाता है। साथ ही इसके फल का जो पाउडर होता है वो दमा के इलाज में भी बहुत महत्वपूर्ण होता है। तो ये है हर्रा। इसके बाद हम जानेंगे खस, जिसे हम वेटिवेरिया जाइजेनॉइड्स कहते हैं। वेटिवेरिया जाइजेनॉइड्स जो है वो इसका बॉटनिकल नेम है। इसका उपयोग जो है वो सौंदर्य प्रसाधन बहुत सारे कॉस्मेटिक्स में किया जाता है। बहुत सारे शरबत जो औषधि गुण लिए हुए होते हैं, इत्र हैं, उनमें भी इसका उपयोग किया जाता है। ये पेट को ठंडा रखने वाले शरबत के रूप में उपयोग में लाया जाता है। ये इंसेक्ट रिपेलर भी होते हैं, कीट प्रतिकर्षी भी होते हैं और इसका उपयोग बहुत सारे बीमारी जैसे गठिया है, कमर दर्द है, हाथ पैर दर्द है, इसके रूप में इसका उपयोग किया जाता है। या कई बार शरीर में मोच आ जाती है तो भी इस तरह से खस का प्रयोग किया जाता है। खस जो है वो बहुत सारे औषधि गुण लिए हुए होता है। ये एक अच्छा प्रशीतक होता है, उत्तेजक होता है। अगला हम देखेंगे अफीम, जिसे हम पापावर सोमनीफेरम भी कहते हैं। अफीम जो है वो उसके द्वारा बहुत सारे ऐसे एल्कलॉइड्स बनते हैं जो कि लकवा जैसी बीमारियों को ठीक करने में सहायक होते हैं। बेल, जिसे एगल मार्मेलॉस कहते हैं, ये एगल मार्मेलॉस जो है वो भी बहुत सारी बीमारियों को दूर करने में सहायक होते हैं। पेट संबंधी बीमारी, शीतलता प्रदान करते हैं पेट को, पेचिस है, जुलाब में ये उपयोग में लाए जाते हैं। तो ये जो आ, कुछ पौधों के बारे में हमने जाना, जिसमें हमने देखा कि बहुत सारी इसमें बीमारियां थी जो कि वायु प्रदूषण, जल प्रदूषण, मृदा प्रदूषण, ध्वनि प्रदूषण, इससे होने वाले दुष्प्रभाव को दूर करने में सहायक है। अब हम कुछ ऐसी नीतियों के बारे में जानेंगे जो कि एनवायरमेंटल पॉल्यूशन प्रोटेक्शन नीतियां हैं, यानी बहुत सारी ऐसी नीतियां बनी हुई हैं जो कि पर्यावरण प्रदूषण को कम करने, नियंत्रित करने में सहायक हैं। तो भारत सरकार ने National Committee of Environmental Planning and Coordination का गठन किया है, जिसे NCEPC भी कहते हैं। और इसी अनुशंसा पर, इसकी अनुशंसा या इस पर ही केंद्र जो है वो एक अलग से पॉल्यूशन प्रिवेंशन या कंट्रोल बोर्ड बनाए गए हैं जो अलग-अलग राज्य में प्रदूषण नियंत्रण का कार्य करते हैं। इससे संबंधित कुछ मुख्य मुख्य कानून के बारे में हम समझेंगे, जैसे कि जल अधिनियम सन 1974 और उस ज, उनका संशोधन किया गया सन 1978 में। अगला है वायु अधिनियम, ये जो बनाया गया 1981 और उसका संशोधन अधिनियम बनाया गया 1987। तीसरा है वन्य जीव अधिनियम जो कि 1980 में बना। पर्यावरण अधिनियम जो कि सन 1986 में बना और राष्ट्रीय पर्यावरण न्याय संघ बिल जो है सन उन्नीस सौ बयानवे में बना। तो बहुत सारे पर्यावरण संबंधी या पर्यावरण प्रदूषण को दूर करने, नियंत्रित करने के लिए जो कंट्रोल बोर्ड्स बनाए गए हैं, बहुत सारे संगठन का निर्माण किया गया है, इसके कुछ यहाँ पे हमने देखा। पर्यावरण, वन और वन्य जीव का मंत्रालय जिसे जिसका गठन 1980 में किया गया। केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड जिसका गठन 1974 में किया गया। तो ये सभी जो कानून बने हैं, नीतियाँ बनी हैं, इसके अंतर्गत जो बोर्ड्स बने हैं उसके द्वारा भी छोटी-छोटी और समितियाँ बनी हैं जो कि पर्यावरण प्रदूषण को नियंत्रण करने का कार्य कर रही हैं। तो इस तरह से हमने ये देखा कि किस तरह पर्यावरण प्रदूषण के अंतर्गत हमने वायु प्रदूषण, जल प्रदूषण, मृदा प्रदूषण और इनसे होने वाले जो दुष्प्रभाव हैं उनको समझा और इन दुष्प्रभावों से हम कैसे बच सकते हैं, कैसे इस पर नियंत्रण किया जा सकता है, इनके बारे में समझा और हरित रसायन कैसे एक वैकल्पिक माध्यम के रूप में उभर कर आ रहा है, ग्रीन केमिस्ट्री, जो कि पर्यावरण प्रदूषण को कम करने में सहायक बन रहा है और इस पे लगातार खोज जारी है। तो इस तरह से इस चैप्टर में हमने पर्यावरण प्रदूषण संबंधी बहुत सारे टॉपिक्स के बारे में समझा।